हेलो नमस्कार साथियों, मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं अपने बिहार का विजय परिवार। Vijay Education में आज हम बात करेंगे बिहार में BCECE के एग्जाम के थ्रू हम बीएससी नर्सिंग और पैरामेडिकल, फार्मेसी और फिजियोथेरेपी कोर्स में कैसे एडमिशन ले सकते हैं। मैं आपको बच्चों बताना चाहूंगा कि बीएससी नर्सिंग, इसके अलावा बी फार्मा, बीएमएलटी, बीआरटी, बीपीटी, ये पैरामेडिकल कोर्सेज हैं। इन बेस्ट कोर्सेज में एक ट्वेल्थ बायो का स्टूडेंट कैसे एडमिशन ले सकता है। मेरे दोस्तों, बीएससी नर्सिंग के, बी फार्मा के, बीएमएलटी के, बीआरटी के, बीपीटी के जो गवर्नमेंट कॉलेज है, इन गवर्नमेंट कॉलेजों में कैसे दाखिला मिलता है। देखो बच्चों, ये जितने भी मैंने कोर्सेज बताए हैं, इन कोर्सेज में एडमिशन कौन ले सकता है? ट्वेल्थ बायो का स्टूडेंट, चाहे वो लड़का हो और चाहे वो लड़की हो, बॉयज एंड गर्ल्स दोनों ही बीएससी नर्सिंग में, फार्मा में, पैरामेडिकल में, फिजियोथेरेपी में एडमिशन ले सकता है। तो अब बिहार में एडमिशन होगा कैसे? क्या सर इसकी कोई फीस भी लगेगी क्या? बच्चों देखो, प्राइवेट कॉलेज से अगर आप नर्सिंग या पैरामेडिकल कोर्स करोगे तो आपकी फीस लगती है चार साल की टोटल लगभग छह लाख रुपए से आठ लाख रुपए प्राइवेट कॉलेज में। यह पैकेज रहता है फोर ईयर का। लेकिन अगर आप बिहार में बच्चों BCECE का फॉर्म लगाते हैं, BCECE का फॉर्म लगाने के बाद एक एंट्रेंस एग्जाम होता है, वो आप अगर एग्जाम देते हैं और उसमें अच्छे नंबर लेके आ जाते हैं, उसमें अगर आप फर्स्ट डिवीजन सिक्सटी परसेंटेज नंबर भी लेके आ जाते हैं तो आपको बिहार के नर्सिंग और पैरामेडिकल के गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। और अगर बच्चों आपको गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन मिल गया तो आपको बिहार की गवर्नमेंट बिल्कुल निःशुल्क फ्री में पढ़ाने वाली है, अर्थात बिहार के टॉप कॉलेज में आपको पढ़ने का मौका मिलने वाला है। तो जो बच्चे अभी ट्वेल्थ में स्टडी कर रहे हैं या जो ट्वेल्थ पास आउट स्टूडेंट है, वो BCECE 2024 के लिए फॉर्म आने वाले हैं, फॉर्म को अप्लाई कर दें। फॉर्म कब आएंगे? एक महीने के बाद मार्च में ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। तो सबसे पहले आपको बच्चों क्या करना है, BCECE का 2024 का फॉर्म लगाना है।
और एग्जाम कब होगा? नर्सिंग और पैरामेडिकल कोर्स में एडमिशन के लिए जो प्रवेश परीक्षा है बच्चों वो जून में होगी। कब होगी? जून में प्रवेश परीक्षा होगी। मार्च में फॉर्म भरा जाएगा। फॉर्म कौन भर सकता है? ट्वेल्थ बायो का स्टूडेंट। क्लियर है? बिल्कुल जी। तो बच्चों अगर इस नर्सिंग और पैरामेडिकल में एडमिशन के लिए प्रवेश परीक्षा देनी पड़ेगी, एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा, तो एंट्रेंस एग्जाम का पेपर पैटर्न क्या रहेगा? मैं आपको पेपर पैटर्न भी बच्चों कई बार बता चुका हूं, जो नए स्टूडेंट है वो देख लीजिएगा। बिहार में बच्चों तीन पेपर होंगे। एक पेपर होगा फिजिक्स का जिसमें सौ क्वेश्चन आएंगे, दूसरा पेपर होगा केमिस्ट्री का, सौ क्वेश्चन आएंगे, तीसरा पेपर होगा बायो का, सौ क्वेश्चन आएंगे। टोटल तीन पेपर लगेंगे आपके BCECE के बायो के बच्चों के लिए। इन तीनों पेपर में एवरेज बच्चों आप अगर सिक्सटी परसेंटेज नंबर लेके आ जाते हो तो आपका सिलेक्शन पक्का है बच्चों, तो आपका सिलेक्शन गवर्नमेंट कॉलेज में पक्का है। अब आप सोचोगे कि सर फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो जो क्वेश्चन यहां पे पूछे जाएंगे ये किस टाइप के क्वेश्चन होंगे? तो बच्चों ये आपके क्वेश्चन होने वाले हैं ऑब्जेक्टिव। पेपर आपका ऑब्जेक्टिव आएगा और SYLLABUS क्या रहेगा जी? SYLLABUS बच्चों रहेगा इलेवेंथ और ट्वेल्थ का। इलेवेंथ और ट्वेल्थ से ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ग्यारहवीं और बारहवीं में जो भी आपने पढ़ा है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो में वो सारे चैप्टर पूछे जाएंगे। ओके, अब बच्चों देखिएगा, अब सर हम तैयारी कैसे करें, क्योंकि सभी बच्चे चाहते हैं कि हम ऑनलाइन पढ़ें सर, क्योंकि हमारे पास में बहुत ज्यादा टाइम नहीं है, चार से पांच महीने हैं। तो इन चार पांच महीनों में हम एक अच्छी स्ट्रेटजी बना करके सिस्टमेटिक प्रिपरेशन कैसे करें। तो बच्चों देखो, सबसे पहले तो जिन बच्चों ने Vijay Education app ज्वाइन कर रखा है, सबसे पहले तो मैं उन बच्चों को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं, धन्यवाद देना चाहता हूं कि आपने एक बेस्ट वे अपनाया है। जिन बच्चों ने अभी Vijay Education app download नहीं किया है, बच्चों मैं आपको बता दूं, Vijay Education आपका अपना ऐप है। ये वो ऐप है जो आपको ताकत देता है, आपको पढ़ने का मौका देता है। बाकी कोचिंग की तरह यहां बच्चों पांच हजार, दस हजार, पैंतीस हजार या नीट की तरह लाखों में फीस तो नहीं है, हजारों में भी नहीं है। फीस बच्चों थ्री डिजिट में है। आज आप सात सौ नब्बे रुपए के अंदर इस पूरे बैच के अंदर ऑनलाइन लाइव पढ़ने वाले हैं, लाइव फ्रॉम क्लासरूम।
आपको अंदर नोट्स मिलने वाले हैं, आपको अंदर टेस्ट सीरीज मिलने वाली है, मॉडल पेपर मिलने वाला है, डाउट सेशन मिलने वाला है, पीवाईक्यू सेशन मिलने वाला है, और तो और फ्री में काउंसलिंग भी मिलने वाली है, है ना। मेरे प्यारे साथियों, अगर आप इनरोल हो गए हैं तो बढ़िया बात, नहीं हुए हैं तो आज ही आप इनरोल हो जाइएगा, रजिस्ट्रेशन करवा लीजिएगा Vijay Education app के अंदर लक्ष्य बैच में। अब क्या करें जी, इसके बाद में देखिए ऐप के अंदर जितनी भी सिस्टमेटिक क्लासें आ रही है, क्योंकि देखो दो सेशन में क्लासें चलती है, एक तो सुबह आठ बजे से ग्यारह बजे और दूसरी चलती है शाम को छह बजे से नौ बजे। आपकी इच्छा है तो मॉर्निंग वाली क्लास देखो, आपकी इच्छा है तो इवनिंग पारी की क्लास देखो, आपकी इच्छा है तो हिंदी मीडियम की क्लास देखो, आपकी इच्छा है तो इंग्लिश मीडियम की क्लास देखो। सबसे पहले थ्योरी की क्लास देख ली, फिर हम प्रैक्टिस के लिए आपको डीपीपी दे रहे हैं, उस डीपीपी के क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए। हम नोट्स दे रहे हैं, अपने उन नोट्स को एक बार पढ़ते हुए अपने खुद के सेल्फ नोट्स भी बनाइए। फिर भी अगर कोई चीज समझ नहीं आती है तो उस क्लास को आप रिकॉर्डेड वे में वो क्लास अपलोड हो जाएगी, उसको फिर से देख सकते हैं, है ना। इसके अलावा जब रिवीजन क्लास आएगी, वन शॉट क्लास, तो उसमें आपको रिवीजन भी करना है। प्रत्येक सात दिनों में हम जितना पढ़ाएंगे उसका टेस्ट भी लेंगे, तो आपको टेस्ट भी देना है। ऐप में क्लास जैसे ही कंप्लीट हो गई, आपको नोट्स मिला, आपने शॉर्ट नोट्स तैयार किया, डीपीपी से क्वेश्चन प्रैक्टिस किया, संडे को टेस्ट दे दिया। इसके बाद में बच्चों रिवीजन क्लास देख करके रिवीजन किया। इसके बाद में मेरे प्यारे साथियों आपको डेली ऐप में जितना आप पढ़ते हो उतना सेल्फ स्टडी भी करना है। डेली आठ से दस घंटे आपको स्टडी करनी है, और अगर इतनी आप स्टडी बच्चों कर लेते हैं तो मुझे लगता है हंड्रेड परसेंटेज आपको गवर्नमेंट कॉलेज तो मिल ही जाएगा। अब देखिए बच्चों, बायो के बच्चे, बायो के जो बच्चे हैं वो ये चाहते हैं कि वो एक ऐसा कोर्स करें जिनमें उन्हें गवर्नमेंट जॉब तुरंत मिल जाए, उन्हें लंबा स्ट्रगल ना करना पड़े और आराम से उनका इस कोर्स में एडमिशन भी हो जाए। देखो बच्चों, जो विशेषकर गांवों के बच्चे हैं, मिडिल क्लास फैमिली के बच्चे हैं, वो क्या करते हैं, जैसे ही इंटर कंप्लीट करते हैं, ट्वेल्थ कंप्लीट करते हैं, अपने गांव के या अपने शहर के किसी भी डिग्री कॉलेज में जाते हैं, या तो बीए करते हैं या बीएससी करते हैं या डीएलएड करते हैं, है ना। मेरे प्यारे साथियों, पहले से ही लाखों लोग बैठे हैं बीएड किए हुए, बीएसटीसी किए हुए, डीएलएड किए हुए, ग्रेजुएशन किए हुए। तो आप ऐसे फील्ड में क्यों जा रहे हो? वहां आपकी डिग्री कॉलेजों में फीस लग रही है, यहां तो आपकी फीस ही नहीं लग रही, आपका फ्री में एडमिशन हो रहा है ना। और पढ़ने के लिए आपको कहीं जाना भी तो नहीं है। प्रवेश परीक्षा BCECE की, उसकी तैयारी आपको घर से करनी है, कहीं नहीं जाना। अभी इन चार महीने में तैयारी कर लो, जून में एग्जाम है, है कि नहीं? पहले तो आपको केवल एक ही तो एग्जाम देना है, BCECE वाला एग्जाम देने के बाद फिर आपको जिस भी कोर्स में एडमिशन लेना हो, काउंसलिंग के समय उस कोर्स का सिलेक्शन कर लो। बीएससी नर्सिंग करनी हो तो एग्जाम के बाद बीएससी नर्सिंग कोर्स भर लो। बीएससी नर्सिंग नहीं करना, बी फार्मा करना तो इसको भर लो। एग्जाम सभी कोर्सेज का एक साथ ही होगा। फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो के पेपर होंगे ऑब्जेक्टिव टाइप के। और पेपर कहाँ होगा? बिहार के सभी जिलों में होगा। पेपर देने के लिए भी कहीं दूर जाने की जरूरत नहीं है। पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में होगा। ओएमआर सीट पे एग्जाम होगा, है ना? बिल्कुल। तो मेरे प्यारे साथियों, तरीका मैंने आपको बता दिया है, है ना? और ये Vijay Education के helpline नंबर है, आप इन नंबरों पे कॉल करके भी ज़्यादा जानकारी ले सकते हो, है ना? 8302199394 ये नंबर है बच्चों, तुरंत नोट करिएगा, ठीक है। मुझे पता है कि लक्ष्य बैच की इतनी ज़्यादा बिहार से डिमांड आ रही है कि पहले मेरे दोस्तों इस बैच को हमने अनलिस्टेड कर दिया था, लेकिन अब एक बार फिर से हमने पब्लिक किया है। मैं चाहता हूं कि अगर कोई बच्चा और जुड़ना चाहता है तो इन आने वाले चार पाँच दिनों में जुड़ जाएं, एनरोल कर लें और अपनी स्टडी को मेरे दोस्तों आगे बढ़ाएं, है ना? बिल्कुल। इसके अलावा दूसरा helpline नंबर है nine six seven two seven two one two two nine. अब बच्चों मैं आपको यह भी बता दूं कि आप Vijay Education के नाम से ऐप है, उसे अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लो। गूगल प्ले स्टोर पर जाके सर्च करना है और ऐप डाउनलोड हो जाएगा। ऐप में अपना मोबाइल नंबर डाल दो, मोबाइल नंबर डालते ही ऐप लॉगिन हो जाएगा। फिर ऐप के अंदर लक्ष्य बैच मिलेगा, उस पर क्लिक करो, आगे पेमेंट का ऑप्शन आएगा। अगर आपके फ़ोन में गूगल पे, पेटीएम है ना आ, की सुविधा है तो आप खुद पेमेंट कर दो, सीधा बैच एक्टिव हो जाएगा। आपके पास पेमेंट की सुविधा नहीं है तो कोई बात नहीं, आप अपने भाई से, अपने रिश्तेदार से, साइबर वाले से, है ना, ई मित्र कंप्यूटर सेंटर से, है ना मेरे दोस्तों, जो भी आपके नज़दीकी जो सेंटर है वहाँ पे जाकर के आप इन नंबरों पे पे फोन या गूगल पे डला दो और फिर हमारी टीम को कॉल करके बोल दो कि मैंने पैसा किसी और से भिजवाया है, लेकिन कोर्स मुझे मेरे नंबर पे चालू कराना है, तो हमारी टीम आपके नंबर पे बैच एक्टिवेट कर देगी इधर से, और उधर तुरंत आपकी क्लासें चालू हो जाएगी। इसके अलावा आप अपने टैब में, अपने कंप्यूटर में, iOS में, जिसमें भी क्लास देखना चाहते हैं देख सकते हैं। आज आपने एक मोबाइल में अपना कोर्स लिया, दो महीने बाद आप दूसरे मोबाइल में देखोगे तो भी क्लास चलेगी, ठीक है ना? बिल्कुल। अब बच्चों देखिएगा, इतनी बात आपके समझ में आई गई। अब मैं बात करना चाहूंगा कि देखो, मैंने आपको क्या बोला, मैंने कहा कि बच्चों अगर आप बीएससी नर्सिंग करना चाहते हो गवर्नमेंट कॉलेज से, और आपको बीएससी नर्सिंग जरूर करना चाहिए, सबसे अच्छा कोर्स है बच्चों बीएससी नर्सिंग और एमबीबीएस, दोनों बराबर है। लोग नीट के लिए चार साल पाँच साल मेहनत करते हैं, सिलेक्शन ही नहीं होता, जबकि बीएससी नर्सिंग के लिए तो आपको चार पाँच महीने तैयारी करनी है बस।
BSc nursing में कोई फीस आपकी नहीं लगेगी। और किसी का अगर BSc नर्सिंग में नहीं भी होता है तो पैरामेडिकल में बहुत सारे अच्छे अच्छे कोर्स हैं, जैसे आपका बीएमएलटी हो गया, बीआरटी हो गया, है ना, इसके अलावा बी फार्मा हो गया, इन कोर्सेज में भी एडमिशन ले सकते हो, है ना। अब मैं आपको बताता हूं कि हमारे बिहार में ये कॉलेज है बच्चों, देखो ये BSc नर्सिंग के गवर्नमेंट कॉलेज है, एनएमसीएच पटना है, बीएमआईएस पावापुरी है, जेएलएमसीएच भागलपुर है, फिर डीएमसीएच दरभंगा है, एएनएमसीएच गया है। ये गवर्नमेंट कॉलेज है आपके। मैं और बताता हूं आपको, ये पैरामेडिकल के कॉलेज है, पब्लिक हेल्थ इंस्टीट्यूट पटना, इसमें अलग अलग पैरामेडिकल कोर्स है, optometry, radiation therapy, medical lab technology, है ना। ये आप फिजियोथेरेपी के कॉलेज है, आप देखिएगा, है ना, ये पटना के अंदर है। इसी तरह से ये आपका बी फार्मा का कॉलेज भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए एमआईटी मुजफ्फरपुर, जीपीआई गुलजार बाग, ये बी फार्मा के कॉलेज है, है ना। तो बच्चों एडमिशन आपको लेना है और इसके लिए अभी से आप तैयारी शुरू करिए। इसके अलावा बच्चों हमारा जो एग्जाम है वो कहाँ कहाँ पे होगा, एग्जाम का सेंटर कहाँ पे आने वाला है वो भी मैं आपको बता दूं। फॉर्म भरने के लिए कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए वो भी मैं आपको अभी बता दूंगा। ये बच्चों आपका जो है जिले का कोड है, ये एग्जाम सेंटर, आपका जो भी नज़दीकी जिला है उसमें आपका एग्जाम होगा। पटना, भोजपुर, बक्सर, रोहतास, भभुआ, नालंदा, गया, नवादा, औरंगाबाद, अरवल, जहां जहानाबाद, सारण, सिवान, गोपालगंज, वैशाली, मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी, शिवहर, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, दरभंगा, है ना, शेखपुरा, लखीसराय, जमुई, खगड़िया, बेगूसराय, मुंगेर, बांका, भागलपुर, अररिया, किशनगंज, कटिहार, पूर्णिया, सुपौल, मधेपुरा, सहरसा, मधुबनी और समस्तीपुर। बच्चों ये जिले हैं, है ना। तो आप जिस भी जिले से अप्लाई करते हो उस जिले की कोड को डालना है फॉर्म भरते समय, इनमें से आपका एग्जाम सेंटर आएगा। आपके खुद के जिले में अगर सेंटर नहीं आया तो आपके नजदीकी कोई भी डिस्ट्रिक्ट में परीक्षा के अंदर आ जाएगा, है ना। जब भी फॉर्म स्टार्ट होंगे, फॉर्म भरने में मैं आपकी पूरी मदद करने वाला हूं, पूरी हेल्प करने वाला हूं, है ना, बिल्कुल। और जब बच्चों आप फॉर्म में जो फोटो लगाएंगे उस फोटो में नीचे आपका नाम होगा और डेट ऑफ फोटो होगा, है ना, बिल्कुल जी। तो मेरे दोस्तों इसके अलावा जो बच्चे बीसी कैटेगरी के हैं या एससी एसटी के हैं उनको फॉर्म भरने के लिए कास्ट सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ेगी, है ना। और बाकी जो जितने भी बच्चे हैं कास्ट के साथ साथ मूल निवास की भी जरूरत पड़ेगी, डोमिसिल की। तो मूल निवास, जाति प्रमाण पत्र, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए ईडब्ल्यूएस, इसके अलावा टेंथ के मार्कशीट की फोटोकॉपी, और जो बच्चे अभी ट्वेल्थ में पढ़ रहे हैं उनके लिए ट्वेल्थ की मार्कशीट, उनके लिए ट्वेल्थ एडमिट कार्ड की फोटोकॉपी, और जो ट्वेल्थ पास आउट है उनके लिए बेटा ट्वेल्थ मार्कशीट की फोटोकॉपी, ये डॉक्यूमेंट चाहिएंगे। और बाकी आप जो है मेरे दोस्तों तैयारी में लग जाओ, आज ही अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करो। अगर आप बिहार के गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो, अगर आप बिहार के टॉप कॉलेज में पढ़ना चाहते हो बच्चों, तो अब आपको बिल्कुल भी लेट नहीं करना चाहिए। BCECE 2024 के एग्जाम के लिए आपको अभी से तैयार रहना है। फिजिक्स केमिस्ट्री बायो में प्रीवियस ईयर एग्जाम में क्या क्वेश्चन पूछा गया, तेईस में, बाईस में, इक्कीस में, है ना, उसी तर्ज पे हम तैयारी करवा रहे हैं। जिस लेवल का पेपर आता है उसी लेवल की Vijay Education app के अंदर लक्ष्य बैच में प्रिपरेशन करवाई जा रही है, ठीक है ना। बिल्कुल स्क्रीन पे नंबर दिख रहे हैं, तुरंत आप कॉल कर सकते हैं या डायरेक्ट ऐप में जाइए, ऐप डाउनलोड करिए और बैच ज्वाइन कर लीजिए। बैच ज्वाइन करते ही आपको अंदर पूरी व्यवस्थित क्लासें, लाइव क्लास का शेड्यूल, टेस्ट का शेड्यूल, SYLLABUS, पेपर पैटर्न, सारी चीजें आपको ऐप में मिल जाएगी, ठीक है ना। बिल्कुल आज के लिए इतना ही। सभी बिहार के बच्चों को मैं बधाई भी देना चाहता हूं और मैं आपको इस बात के लिए धन्यवाद भी देना चाहता हूं कि अब मेरा बिहार आगे बढ़ रहा है, अब बच्चे जागरूक हो रहे हैं, अभिभावक जागरूक हो रहे हैं। जब भी मैं कोई वीडियो डालता हूं तो बिहार के अलग-अलग गांवों के अंदर जो छोटे-छोटे व्हाट्सएप ग्रुप बने हुए हैं, उन व्हाट्सएप ग्रुप में लोग इस वीडियो को शेयर करते हैं। अपने गांव के ग्रुप में, अपने शहर के ग्रुप में बच्चे स्टेटस पे इस वीडियो को डाल रहे हैं। इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। मेरा बिहार आगे बढ़ेगा तभी हम आगे बढ़ेंगे। मेरे प्यारे साथियों, आप मेडिकल फील्ड में जाइए, आपको गवर्नमेंट फ्री में पढ़ाना चाहती है, आप आगे आइए, आप अपना फॉर्म भरवाइए। मैं अभिभावकों को कहना चाहता हूं, आप अपनी बेटियों का, अपने बेटों का फॉर्म भरवाइए, भले ही आप गांव से हो या शहर से, भले ही आप किसान परिवार से हो या मजदूर परिवार से, भले ही आप मिडिल क्लास फैमिली से हो या अपर क्लास से, प्लीज आप अपने बच्चों को मौका दीजिए, प्लीज उनके फॉर्म भरिए, प्लीज उन्हें जो है एक बार आगे बढ़ने दीजिए। आज के लिए इतना ही। थैंक यू। जय हिंद, वंदे मातरम, जय जय बिहार। Thank you.